Nirmala Sitharaman भारतीय राजनीति की एक प्रमुख और प्रभावशाली महिला नेता हैं। निर्मला सीतारमण को narendra modi सरकार में तीसरी बार महत्वपूर्ण जगह मिली है। पिछली सरकार में वे वित्त मंत्री थीं और उससे पहले उन्होंने रक्षा मंत्रालय का दायित्व संभाला था। उनके नेतृत्व और नीतिगत निर्णयों ने भारतीय अर्थव्यवस्था और सुरक्षा क्षेत्र में महत्वपूर्ण बदलाव लाए हैं। निर्मला सीतारमण का जन्म अठारह अगस्त उन्नीस सौ उनसठ को तमिलनाडु के मदुरै में हुआ था। उनके पिता नारायण सीतारमण रेलवे में नौकरी करते थे। उनकी मां सावित्री एक गृहिणी थीं। उनका पालन पोषण एक साधारण तमिल ब्राह्मण परिवार में हुआ, जहां शिक्षा और अनुशासन को प्राथमिकता दी जाती थी। निर्मला ने अपनी प्रारंभिक शिक्षा मदुरै और तिरुचिरापल्ली में ली। इसके बाद उन्होंने तिरुचिरापल्ली के सीता लक्ष्मी रामास्वामी कॉलेज से बी ए की डिग्री अर्थशास्त्र में हासिल की। उच्च शिक्षा के लिए उन्होंने दिल्ली के जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय से एम ए और एम फिल की डिग्री हासिल की। अपनी शिक्षा पूरी करने के बाद निर्मला सीतारमण ने विभिन्न कंपनियों में काम किया, जिसमें यू के की कृषि कंपनी प्राइस वाटरहाउस कूपर्स भी शामिल है। उन्होंने लंदन में स्थित क्वालिटी ट्रस्ट और बी बी सी वर्ल्ड service में भी काम किया। निर्मला सीतारमण का राजनीतिक करियर दो हज़ार छह में BJP में शामिल होने के साथ शुरू हुआ। दो हज़ार दस में उन्हें भाजपा के राष्ट्रीय प्रवक्ता के रूप में नियुक्त किया गया। यहां उन्होंने पार्टी की नीतियों और विचारधाराओं को प्रभावी ढंग से प्रस्तुत किया। दो हज़ार चौदह के लोकसभा चुनाव के बाद जब भाजपा ने सत्ता संभाली तो निर्मला सीतारमण को वाणिज्य और उद्योग राज्य मंत्री स्वतंत्र प्रभार के रूप में नियुक्त किया गया। दो हज़ार सत्रह में निर्मला सीतारमण को भारत की रक्षा मंत्री नियुक्त किया गया, जिससे वे देश की पहली पूर्णकालिक महिला रक्षा मंत्री बनी। इस पद पर रहते हुए उन्होंने भारतीय रक्षा प्रणाली को सशक्त बनाने के लिए कई महत्वपूर्ण फैसले लिए और सैन्य क्षमताओं को बढ़ाने के लिए विभिन्न सुधार किए। साल दो हज़ार उन्नीस में निर्मला सीतारमण को भारत की वित्त मंत्री नियुक्त किया गया। इस अहम पद पर रहते हुए उन्होंने भारतीय अर्थव्यवस्था के विकास के लिए कई नीतिगत सुधार और बजट प्रस्ताव पेश किए। उनकी नीतियों का उद्देश्य वित्तीय स्थिरता, आर्थिक वृद्धि और सामाजिक कल्याण को बढ़ावा देना है। निर्मला सीतारमण की शादी पराकला प्रभाकर से हुई, जो एक प्रसिद्ध अर्थशास्त्री और राजनीतिक विश्लेषक हैं। दंपति की एक बेटी है। निर्मला सीतारमण का योगदान आने वाली पीढ़ियों के लिए प्रेरणादायक है। Bureau report, N P G news.